हेलो फ्रेंग्स क्या आप भी ब्रत में एक ही तरह का नास्ता खाखा करके बोड़ हो गए हूं तो समा की चावल का इस तरह का हेल्दी नास्ता एक बार जरूर बना करके खाईए इसे आप बिना ब्रत के भी बहुत ही ज्यादा खाना पसंद करेंगे तो चलिए इसको बनाना सुरू करते हैं तो इसके लिए हमने आधा कटोडी जितना समा का चावल ले लिया उसको अच्छी तरह से धो लिया है और धोने के बाद इसमें हम गरम पानी डाल करके इसको 10-15 मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे गरम पानी डाल लेने से समा का चावल बहुत ही जल्दी फूल जाता है जब तक समा का चावल फूल रहा है तब तक इसके साथ खाने के लिए हम चटनी तयार कर लेते हैं तो एक लेया है उसमें एक छोटी कटोडी, भूनी हुई मुचफली है छोटी कटोडी गडल पास तजा नारियल लेहए le अगर आपके वास तजा नारियल नहीं हो तो आप सुखा नारियल ़ी ले सकते हैं एक हडी मिर्ची डाल लें दो चमच के करी हमने यहाँ पर दही डाल लिया है स्वात के अनुसार नमक एड़ कर लेंगे और इसको एकदं पारिक पीस लेंगे अब इससे पीस लेने के बाद एक कटोड़ी में हम इसे ट्रांसफर कर लेंगे और इसमें तरका लगा लेंगे और इस समा के चावल को एक मिक्सी जार में ट्रांसफर कर लेंगे दो छोटे साइस के आलू ले लेंगे और इसमें दो हरी मिर्चे डाल लेंगे दो चमच के करी मैंने यहाँ पर दही डाल लिया है अगर आप दही नहीं डालना चाहते हो तो निमू का जूस भी डाल सकते हैं या फिर निमू का जूस भी नहीं डालना चाहते हैं तो इसको ऐसे भी बना सकते हैं और इसे पीस लेंगे पीसने के बाद यहाँ पर इसे एक बावल में ट्रांसफर कर लेंगे मिक्सी के जार में थ फोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं दो चमच के करीब और पानी डाल करके इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लोगी इसमें से जो कोई भी चीज आप ब्रत में नहीं खाते हों उसे आप इसकी भी कर सकते हैं तो चलिए बैटर तयार है अब हम नास्ता बना लेते हैं तो ना लेंगे एक चमच और इसको गोल सेप में फैला देंगे इस तरह से जब उपर से हलका सा ड्राय हो जाएगा तो कुछ बुंदे घी की हम डाल लेंगे आप चाहें तो इसको बीना घी ओल के भी बना सकते हैं बहुत ही आसानी से यह पलट जाती है आप देख सकते हैं एक इसको बनाना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और यह हिल्दी भी होता है केवल दो बिन तेल में यह बन करके तयार हो जाता है बहुत कम सामगरी से धेर सारा यह बन जाता है तो इसी तरह से हम धेर सारे नास्ते बना करके तयार कर लेंगे बहुत ही कम समय में तो देखे फ्रेंस यहां पर मैंने चार नास्ता बना करके तयार कर लिया है और इसे मैंने चट्मी के साथ सरुक कर लिया है इंद फटा फट से बन जाने वाली बहुत ही जादा हेल्दी ब्रत में खाई जाने वाली यह रेसिपी है तो आप इसको ब्रत में चाहे तो बिना ब्रत में भी कभी भी बना करके खा सकते हैं आपको रेस्पी कैसी लगी कॉमेंट में जरूर से बताईएगा